हेलो हरे कृष्णा एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में, that is Tiwari family vlog. और आप सभी को श्रावण के दूसरे सोमवार की ढेर सारी बधाइयाँ।
तो जैसा कि आप सभी को पता है कि एक ये श्रावण एक ऐसा महीना होता है जब भगवान विष्णु सो चुके होते हैं, निद्रा में चले जाते हैं। वो टाइम पे पूरे पृथ्वी की रक्षा और नियंत्रण भगवान शिव ही बना के रखते हैं। तो ये श्रावण कुछ इस तरीके से चलता जाता है और ऐसा माना जाता है कि ये श्रावण के पावन महीने में आप भगवान शिव की आराधना करके उनसे जो भी मांगेंगे वो अवश्य पूरा करते हैं। तो I hope आप सभी अपने अपने श्रावण बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। और ऑब्वियसली यार जब भी श्रावण आता है तो बस हरियाली ही हरियाली हर जगह हो जाती है और हमें सिर्फ और सिर्फ भगवान शिव की ही आराधना मन में होती है।
जैसा कि आपको पता है कि पिछले सोमवार मेरे घर में सबका व्रत था, तो आज के भी सोमवार में घर का सबका व्रत है। और अभी तो मम्मी नीचे गई हैं, अभी हमारा फलहार नहीं हुआ है, हम दोनों का भी नहीं हुआ है, बट होगा। फ़िलहाल तो मेरा काम चल रहा है और मैं कान्हा को लेके यहाँ पे बैठी हूँ, तो कान्हा भी यहाँ पे मेरे साथ ही बैठे हैं। तो मैं और कान्हा यहाँ पे बैठ के काम कर रहे हैं, कान्हा मेरी हेल्प कर रहे हैं काम करने में, है ना, हंस रहे वो। और उनका फलाहार हो गया, उनके लिए कल मैं मिठाई लेकर आई थी तो उन्होंने सुबह वही खाया। और दूध मिल्क केक टाइप जो मिठाई आती है ना वो वाला। एंड बाकी like I am free. So देखते हैं आज का हमारा सोमवार का व्रत बस सफल हो जाए अच्छे से।
हेलो दोस्तों, तो मैं घर पर आ चुकी हूँ। बहुत ज़ोर की भूख लगी है क्योंकि आज वैसे उपवास भी है हमारा। तो रमदाना और दही जो है मैं खाने जा रही हूँ, मम्मी अभी निकाल के ला रही है।
इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि महिमा और पापा कभी मैचिंग ना करें, दोनों साथ में नाश्ता करते हैं। <laughs> आपने आपने बहुत सारे वीडियोस में देखा होगा हमारे पहले के ब्लॉग्स में, दोनों साथ में नाश्ता करेंगे, साथ में खाएंगे, साथ में ही उपवास करेंगे और व्रत में भी वही चीज़ें साथ में खाएंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे मेरे बैचेस ले रही थी तो मैं मेरे कान्हा को लेके बैठी थी क्योंकि मेरे कान्हा भी देख रहे थे कि मैं क्लासेस कैसे ले रही हूँ और मेरे स्टूडेंट्स कैसे पढ़ रहे हैं।
गाइज़, कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि दूसरों को ध्यान देने से अच्छा है कि अगर हम हमारी ज़िंदगी पे खुद फोकस करें ना, तो लिटरली हमें वो सुकून मिलता है जो हमें दुनिया के किसी कोने में नहीं मिलता है। आप अपने खुशी पे फोकस करिए कि आप खुश क्यों नहीं हो रहे हो। अगर आप किसी दूसरे की बातों से डीमोटिवेट हो जाते हो, कोई तीसरा बंदा आके आपको कुछ बोल देता है कि भाई तू ऐसा है, तो ठीक है ना, वो उसकी सोच है। आप उस बंदे की सोच को खुद पे हावी करके खुद का मन नाराज़ मत, निराश मत किया करो, क्योंकि ये चीज़ ना हम इंसानों पे बहुत जल्दी इम्पैक्ट कर जाती है और हम ये भूल जाते हैं कि भाई सबसे इम्पोर्टेंट कुछ है तो वो हमारी सेल्फ हैप्पीनेस है, सेल्फ लव है, सेल्फ केयर है। सो, आज का ज़माना बिल्कुल सेल्फिश हो गया है, एकदम स्वार्थी हो गया है। एंड आई सजेस्ट कि आप लोगों को, लोग जैसा आपके साथ हैं आप भी बिल्कुल वैसा उनके साथ ही रहिए। आप बहुत अच्छे बन के लोगों के साथ रहेंगे तो दुनिया आपकी बस, फिर तो आप हार जाएंगे, आप लड़ नहीं पाएंगे इस दुनिया में। तो आप बिल्कुल वैसे रहिए जैसे दुनिया आपके साथ है। Don't be so good, don't be too bad, ठीक है। ज़्यादा अच्छा भी मत रहो, ज़्यादा बुरा भी मत रहो, न्यूट्रल रहो, जैसे लोग आपके साथ है वैसे रहो। और लोगों की सोच क्या है, लोग क्या सोचेंगे, एक बहुत अच्छा थॉट है कि लोग क्या सोचेंगे, ये भी हम सोचेंगे तो लोग क्या सोचेंगे, ठीक है ना। तो लोगों का काम है सोचना, तो वो लोगों तक ही रहने दो यार, आप अपने तक मत लाओ कि वो क्या सोच रहे हैं। That's not your business, correct? You just don't mind their business, you mind your own business. So thank you so much and for watching a Tiwari family vlog. Please give your love and support to us guys. We require, we need. And you can also see our reels which is on Instagram. Yep, do like, share, subscribe the channel. Bye bye, good night, take care of yourself guys.